Hello friends, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम है शहाबुद्दीन। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में दुश्मन को लगातार 3 पंच कैसे मारेंगे। दोस्तों मैं आपको बहुत ही अच्छे तरीके से 3 अटैक करने के लिए बताऊंगा, दुश्मन को कैसे आप 3 अटैक कीजिएगा। दोस्तों यही मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में, तो वीडियो में बने रहिएगा शुरू से अंत तक, बीच में स्किप नहीं कीजिएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो दोस्तों ज़्यादा समय नहीं लेते हुए चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप ये बात जान लीजिए, कभी भी अगर आपसे Fight हो जाए, चाहे रोड Fight हो चाहे गेम Fight हो, एक पंच एक किक मार के कभी भी आपको रुकना नहीं है भाई। जब भी आप अटैक करें, 2 या 4 किक अटैक करें भाई, एक पंच एक किक मार के आपको कभी नहीं रुकना है। ये नहीं कि दुश्मन को एक किक मार दिए और रुक गए भाई। अगर आप रुक जाइएगा तो दुश्मन को मौका मिल जाएगा, दुश्मन मौका ले लेगा और वो मारने लगेगा आपको। तो भाई दुश्मन को मौका नहीं देना है। जब भी दुश्मन को अटैक करें तो लगातार 4 या 5 किक पंच तो अटैक कर ही दे भाई, ताकि दुश्मन अच्छे तरीके से घायल हो जाए। तो दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ, अच्छे तरीके से लगातार दुश्मन को 3 पंच अटैक कीजिएगा तो दुश्मन घायल हो जाएगा। तो भाई आप अच्छे तरीके से देखिए, अच्छे तरीके से समझिए भाई कि 3 पंच आपको कैसे अटैक करना है। देखिए मैं आपको मिडिल पंच ही बताऊंगा, लेकिन मैं आज तक बताया नहीं हूँ ये वाला स्टेप भाई, ये मैं पहली बार बता रहा हूँ। तो आपको लगातार 3 पंच कैसे अटैक करना है यही मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए सबसे पहले आपको इस तरह पोजीशन में रहना है, घर पर देखिए प्रैक्टिस करना है कैसे, पहले मैं आपको ये बता रहा हूँ। देखिए इस तरह आप आराम से इस तरह खड़े रहिए, नी आपका डाउन रहेगा, एक पंच यहाँ लाइए इस तरह और एक पंच आपका रहेगा कमर पर। आपको करना क्या है भाई, इस तरह लगातार 3 पंच चलाना है, 2 पंच इस तरह चलाना है, 1 2, और तीसरा में खे का आवाज निकालना है, खे, ठीक है। इस तरह आपको तीसरा पंच में खे का आवाज निकालना है, पूरा अंदर से आवाज निकलना चाहिए भाई, अंदर के जानवर को जगाना है, ठीक है, अंदर से आवाज निकलना चाहिए। तो आपको इसी तरह से पंच करना है घर पर, ठीक है। देखिए 1 2 और तीसरा में खे का आवाज निकलना है, ठीक है, ठीक है। इसी तरह से आपको पंच करना है। देखिए 1 2 खे, ठीक है, 1 2 मैं भाई बोल रहा हूं आपको पूरा पावर से मारना है, मैं आपको समझाने के लिए बोल रहा हूं, ठीक है। देखिए पूरा पावर से मारना है, 2 पंच 1 2 और तीसरा में पूरा पावर से मारिए, पूरा खे का आवाज निकलना चाहिए और दुश्मन को पूरा पावर से लगना चाहिए, ठीक है। तो आपको प्रैक्टिस कैसे करना है भाई, घर पर इस तरह से खड़े हो जाइए और इस तरह हाई हाई खे, ठीक है, 1 2 3, चेंज होता जाएगा भाई, ठीक है, चेंज होता जाएगा। देखिए 1 2 3 1 2 3, ठीक है। इसी तरह से आपको पंच करना है। और पंच मारते समय आपको फेस को इस तरह झुकाना नहीं है, झुका के इस तरह मुंह को नहीं मारना है, आपको पूरा इस तरह स्ट्रेट रखना है, ठीक है। इस तरह 1 2 3। देखिए 1 2 3, पूरा पंच आपका टाइट रहेगा और यही 2 नकल से अटैक होगा, ठीक है। 1 2 3, 1 2 3। ये वाला पंच जब यहाँ जाएगा तो ये वाला इस जगह पर आएगा, जब ये वाला जाएगा तो ये वाला देखिए इस तरह से यहाँ पर कमर पर आ जाएगा। भाई ध्यान से देखिए, समझिए, लगातार अगर दुश्मन को 3 पंच मारिएगा फास्ट तो दुश्मन वहीं पर गिर जाएगा भाई। तो आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए ये पंच का। ट्रिपल पंच अगर आप मारिएगा दुश्मन को तो भाई वो घायल हो जाएगा। आप सीख लीजिए अच्छे से, ठीक है। 1 2 3, घर पर आपको इसी तरह प्रैक्टिस करना है। खे खे खे, इसी तरह से आपको भाई प्रैक्टिस करना है। दुश्मन से अगर रोड पर Fight हो जाए तो इस तरह नॉर्मल खड़े हैं, दुश्मन आपके सामने खड़ा है, पूरा पावर से मारिए, इस तरह है नॉर्मल, ठीक है, फास्ट मारिए, ठीक है। इसी तरह से आपको फास्ट मारना है, दुश्मन को एक ही बार में मार के गिरा दीजिए भाई। बहुत ही अच्छा टेक्निक है भाई, इसको आप जरूर सीख लीजिएगा। तो दोस्तों इसी तरह मैं karate, martial art, self defence से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूं अपने चैनल पर। दोस्तों रोज मेरा 2 वीडियो अपलोड होता है, एक सुबह में और एक शाम में। शाम में मैं शुरू से Karate सिखाता हूं पार्ट बाय पार्ट, और सुबह में आप सब जो कमेंट करते हैं उसी पर वीडियो बनाता हूं। दोस्तों अगर आपको भी कोई टॉपिक पर वीडियो बनवाना हो तो कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं आपके लिए वीडियो जरूर बनाऊंगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, पसंद आया तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाला वीडियो पहुंच सके आप तक सबसे पहले। दोस्तों फिर मिलते हैं कल एक नए वीडियो में, तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।